Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल vikas31tech में। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे शॉर्ट्स क्रिएटर को एक प्रॉब्लम अपने चैनल के ऊपर देखने को मिल रही है कि उनकी जो शॉर्ट वीडियो है उस पर व्यूज़ तो ठीक ठाक आ रहे हैं, लेकिन उससे जो अर्निंग हो रही है वो बहुत ज़्यादा कम हो रही है। मतलब जो उनके डॉलर में जो बन रहे हैं वो बहुत कम बन रहे हैं, या फिर कुछ क्रिएटर्स ऐसे भी हैं जिनकी शॉर्ट्स वीडियो पर व्यूज़ तो ठीक आ रहे हैं लेकिन उनकी बिल्कुल भी अर्निंग नहीं हो रही है। इस तरह की प्रॉब्लम उनके चैनल के ऊपर आ रही है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी इस तरीके की प्रॉब्लम अपने चैनल के ऊपर देखने को मिल रही है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको 5 ऐसे कारण बताने वाला हूं, 5 ऐसे रीज़न बताने वाला हूं जिसकी वजह से आपकी शॉर्ट वीडियो की जो अर्निंग है वो कम हो रही है, आपके चैनल की अर्निंग जो डॉलर है वो कम हो रहा है या बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। उसके क्या कारण है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको 5 कारण बताने वाला हूं जिसके कारण आपके जो शॉर्ट चैनल की अर्निंग है वो डाउन हो रही है और आपके डॉलर बहुत कम बन रहा है। तो सबसे पहला रीज़न है वो है शॉर्ट्स एड्स की पॉलिसीज़ को एक्सेप्ट, जो टर्म्स और कंडीशन है उसको एक्सेप्ट ना करना। मतलब मान लीजिए आपका चैनल अभी नया नया मोनेटाइज हुआ है और आपने अभी तक शॉर्ट चैनल की जो शॉर्ट एड्स की जो पॉलिसीज़ हैं, जो टर्म्स और कंडीशन है, उनको एक्सेप्ट नहीं किया है और आप शॉर्ट्स भी डाल रहे हैं अपनी वीडियो पे और आपकी वीडियो पे व्यूज़ भी आ रहे हैं, लेकिन उससे आपकी अर्निंग बिल्कुल भी नहीं हो रही होगी, तो उसका यही कारण है। तो सबसे पहले आपको YT studio के अंदर जाना है और वहाँ पे आपको अर्न वाले सेक्शन में जाके चेक करना है कि आपने शॉर्ट्स एड्स की जो टर्म्स कंडीशंस हैं, जो मोनेटाइजेशन की कंडीशंस हैं, उनको आपने एक्सेप्ट किया है या नहीं किया है। अगर नहीं किया है तो वहाँ पे जाके आपको ऐड पे क्लिक करना है और उन्हें एक्सेप्ट कर लेना है। तो ये पहला रीज़न है जिसकी वजह से आपके व्यूज़ डाउन हो रहे हैं। दूसरा रीज़न क्या है कि आपकी जो एड्स हैं वो कम आती हैं आपकी वीडियोस के ऊपर। आपने एक चीज़ नोटिस की होगी या नहीं की तो ज़रूर जाके करना। जब आप शॉर्ट फीड में कोई भी शॉर्ट वीडियो देखते हैं तो उसमें आप स्क्रॉल करते रहिए तो उसमें 5-7 वीडियो के बाद ही आपको कोई एक आधी ऐड दिखाई देगी। तो इससे आपको खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जब 5-7 वीडियो के बाद एक ऐड आती है तो आपकी जो अर्निंग है वो कितनी कम होगी। मतलब या तो सारी वीडियोस पे एक एक ऐड आए तब तो आपकी अर्निंग ठीक होगी, लेकिन अगर सब पे नहीं आती, अभी 5-7 वीडियो के बाद ही आपको कोई ऐड देखने को मिलती है, जिसकी वजह से आपकी जो अर्निंग है, जो डॉलर है वो कम हो रहा है, बहुत कम बनता है, आपकी अर्निंग डाउन हो रही है इसी वजह से। तीसरा रीज़न है कि रिवेन्यू का कम ज़्यादा होना। अब जैसे आप मान लीजिए लॉन्ग वीडियो भी बनाते हैं और शॉर्ट वीडियो भी बनाते हैं, तो आपने एक चीज़ आपको पता ही होगी कि लॉन्ग वीडियो की जो अर्निंग है, जितनी भी अर्निंग होती है आपकी लॉन्ग वीडियो से, उसका 55% आपको मिलता है और 45% यूट्यूब खुद रख लेता है। लेकिन जो शॉर्ट की अर्निंग है वो बिल्कुल उल्टा है इसका, उसमें 45% आपको मिलता है और 55% जो है वो यूट्यूब खुद रख लेता है। तो आप समझ सकते हैं कि जब रिवेन्यू इससे कम बन रहा है, इसका क्या कारण है कि आपकी जो अर्निंग है 45% ही हो रही है, उस वजह से भी आपका जो डॉलर है वो डाउन आपको दिखाई देता है। अब बात करते हैं चौथे कारण की। चौथा रीज़न क्या है कि कॉपीराइट क्लेम का आना। कॉपीराइट क्लेम के आने से क्या होता है, आपकी अर्निंग कैसे डाउन होती है, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो फ्रेंड्स, जब भी आपकी वीडियो के ऊपर, शॉर्ट वीडियो के ऊपर कॉपीराइट क्लेम आता है, आप किसी और का म्यूज़िक यूज़ करके अपनी वीडियो बनाते हैं, तो जो भी कॉपीराइट क्लेम में जितनी भी आपको पता ही होगी जितनी अर्निंग होती है वो उस कॉपीराइट ओनर के साथ हाफ हाफ हो जाती है। मतलब हाफ तो आपको मिलेगी और हाफ उस ओनर को मिलेगी, ठीक है। उस ओनर को जब मिलेगी हाफ तो आपको 45% टोटल मिलती है, उसमें से भी हाफ हो गई तो 22.5% आपको मिलेगी। तो आप खुद ही सोच सकते हैं कि आपको कितनी कम अर्निंग मिलेगी। कॉपीराइट क्लेम का तो आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो मैंने वीडियो बना रखी है डिटेल में, आप उस पर चेक कर सकते हैं कि किस म्यूज़िक को हम कॉपीराइट क्लेम के अंदर लाते हैं। और पांचवा रीज़न है आपकी जो शॉर्ट वीडियो है उसके ऊपर मल्टीपल एड्स का ना आना। जैसा कि आपको पता है कि लॉन्ग वीडियोस के अंदर 8 मिनट से ज़्यादा की वीडियो होती है तो हम मल्टीपल एड्स वहाँ पे लगा सकते हैं, जिससे काफ़ी सारी एड्स हमारी वीडियो में चलती हैं। लेकिन शॉर्ट्स में ऐसा नहीं होता। शॉर्ट्स में आपको मल्टीपल एड्स लगाने का ऑप्शन नहीं है, आप नहीं लगा सकते, इसलिए आपकी जो अर्निंग है, जो डॉलर है, वो बहुत कम आपको देखने को मिलता है। और ये पांचों कारण हैं जो मैंने आपको डिटेल में बता दिए हैं, जिसकी वजह से आपके शॉर्ट चैनल की अर्निंग जो है वो डाउन हो रही है, कम हो रही है, कम होती है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.